वीडियो देखने से पहले दक्षिना के तौर पे चैनलों का भी सब्सक्राइब कर दीजे लेटिस क्रिकेट और फुटबॉल न्यूज के लिए सासाथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि आपका दक्षिना ओश्ट ना हो तो मैं हमीर आपका मातिन क्रिकपर में बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों मैं आई से जुरी एक और नए वीडियो लेकर जबिनमाज हम बात करेंगे क्यूं पिछले दो साल से एटी के जादातार खिलारी इंजिरी से जूज रहा है क्या है इसके पीछे कारण तो जानने में खलारी इंजिरी हो रहा है पूरे से एक अटी के साथ इंजिरी फैक्टर चल रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है तो आप लोग देख सकते हो के पहले तीन सेसर ने आथलेकों माधिरों के साथ एटी के जुरा होा था तब ऐसाएंजा ँजीरी पौब्लम नहीं था लेकिन 2017 सापोर्टिंग स्टाप का हार्ड वाक था लेकिन पिछले साल जब जनौरी में टेडी सिरिंग हमको हेड को जुबनाया गया तब से ही इंजिरी कॉंट्रल नहीं हो रहा है एटी के द्वारा पिछले साल डराव में एजन सें लिंडो को ऐटी कि ने पिक किया लेकिन एजन सें लिंडो सिर्फ तीन ही मैंच खेल पाया और बाकी सिर इंज्री के कारण बाहर चला गया उसके बाद रॉबी कीन भी लगभग आधा सीजन के बाद आया और आधा सीजन खेला लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा इंपक्ट नहीं कर पाया ओव भी लगभग इंजरी से ही जूज रहा था उसके बाद आगा देखा जाये तो जैस राने फॉरजने खिलारी काल बेकर भी इंजरी होकर सीजन से ही रूल आउट हो गया था उसके बाद आसुतोस महता अनुवार आली संकर संपिंग राज ए सब खिलारी पूरे सीजन में ही इंजरी से जूज रहा था उसके बाद सीजन के लास्ट में जाकुईना और नजी जी कूकी को भी इंजरी हो गया तो दोस्तों आब 2018 में देखा जाए तो जब स्टीब कॉपल के हिट को चुना गया तब भी ए पॉब्लेम सॉल्व नहीं हुआ और इस सीजन में ही सीजन सुरू होने से पहले ही ट्रेनिंग के दोरन पर भी दास बहुत ही बारा इंजरी से हाथ धो बैटा उसके बाद अंदरे बेके और अर्णा मं नहीं खेल सकता दो महीने के बाद उनका ट्रेनिंग सुरू होगा उसके बाद ही ओ खेल पाएगा यानि कि लगबग सीजन के खतम होने के बाद ही ओ वापस आ सकता है और उनके जगे एजी रिप्लेस्मेंट लिया अलफारो को और एटी का किसमत देखो यार अलफारो भी ट अब देखी से जुरा हुआथा तब बहुत अच्छा हाई कौलिटिकर ट्रेनिंग मिलता था एटीकि को साद साथ ट्रेनिंग मेथवर्प बहुत सेफ था और एथलिटिकर मादे तब बहुत सारे एक्स्प्रियेंस फीजिशन द्वारा ट्रेनिंग देता था पूरा टीम को जो physical training होता था बहुत ही उम्दा होता था तब और एही main region है मेरी तरफ से मुझे लग रहे हैं कि इसे के कारण team पुरी तरह से fit नहीं हो पा रहा है पिछले दो साल से ATU को इसी चीज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना परेगा तब ही पुरी team fit रहेगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस बारे में आप मुझे comment में जरूर बताएए मेरा जो राय था मैं आपको बता दिया तो अब ही के लिए इस विडियों बाचितन है आपको बहुत दो सुक्राइए टाइम निकाल की इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो लाइक जरू कर दिए अपने दोस्तों चीज़ बीडियो को जादा से जादा शाय कर दिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में पता चला आइसल फाइप से जोड़े मैं आपको में तान नेक्स वीडियो पे तब तक क्लिए अ इस तरह करे दो से तरह कहाँने।